गाजीपुर के दुल्लापुर पुलिस को गुरुवार की रात बड़ी सफलता हाथ लगी। पुलिस ने स्वाट टीम के साथ घेरा बंदी कर दो बाइक सवार लुटेरों को धर्द बूचा है। हाला कि उनका एक साथी भागने में फरार हो गया है। पुलिस ने उनके पास से लूट की गई बाइक, मोबाइल के साथ ही दो तमंचा और दो कार्दूस भी बरामत किये हैं। पुलिस लाइंग में शुक्रवार को आयोजित पत्रकार वारता में अभियुक्तों को पेश करते हुए पुलीस अधिक्षक नगर गोपिनाथ सोनी ने बताया कि गिरफ्तार किये गए अभियुक्त शातर किस्मिके लुटेरे हैं। आगे बताया कि गुरुवार की रात दुल्लापूर थाना प्रभारी निरिक्षक जित्रेंद्र बहादूर सिंग हम राहियों के साथ गष्ट पर थे। इसी दोरान स्वाट प्रभारी शाम जी यादव टीम के साथ वहां पहुँच गये। तब ही मुखबिर से सूचना मिली कि दो लुटेरे बाइक से कहीं जाने वाले हैं। इस सूचना पर पुलिस टीम ने शेत्र के रेवरिया चौजा पुल के पास वहां चेकिंग शुरू कर दी। रात करीब 10 बजे दो बाइक सवार आते दिखाई दिये। पास आने पर जैसे ही पुलिस ने उन्हें रुखने का इशारा किया वो बाइक घुमा कर भागने लगे। लेकिन पुलिस ने घेरा बंदी कर दो लिटोरों को दबोच लिया। जबकि एक भागने में सफल हो गया पुलिस ने बदमाशों के पास से एक बाइक, एक मोबाइल, दो तमंचा और दो कार्तूस बरामत किये हैं। हेड कॉंस्टेबल राम भवन, कॉंस्टेबल राम प्रताप सिंग, राणा प्रताप, रोहित, विकाश रिवास्तव, संजय प्रसाद, रंजीत सिंग, जितेंद्र प्रताप मौर्या, राजेश कुमार, आशितोष सिंग, लाल वरत यादव, संधीप पांडे शामिल उस लूट में एक मोटर साइकल और मोबाइल छीना गया था, जिसमें मोटर साइकल और मोबाइल दोनों बरामद हुए हैं, जिसमें से दो लोग पकड़े गए, एक वांचित रखे गए हैं, और ये टीम ने हमारी स्वाट, सर्विलांज टीम और येसो दूलापुर की पू बने रही है, उसको सब्सक्राइब दिजिए और बेल आइकन को जरूर दबाईए